Hi everyone, this is Robin. आप सभी को welcome करता हूँ हमारी इस स्पेशल सीरीज़ के अंदर। ये जो सीरीज़ है ये स्पेशली CUET के स्टूडेंट्स को डेडिकेटेड है और बाकी इवन जो एसएससी जैसे या फिर और भी किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। हमारी इस सीरीज़ के अंदर आपने थंबनेल में वैसे देख ही लिया होगा, आपके एग्ज़ाम से पहले मैं आपको इसी प्रकार से डेली एक दो एक दो करके वीडियो मैं दूंगा जिसके अंदर चालीस चालीस सवाल का मैं डिस्कशन करूँगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने थोड़ी सी रिलक्टेंस मेरे को दिखाई थी कि सर आपकी जो पीवाईक्यू वाली वो बुक्स हैं वो थोड़ी सी महंगी हैं, तीस रुपये चालीस रुपये की बुक जो थी वो महंगी थी, तो आप प्लीज़ अगर फ्री में करा देंगे तो बिल्कुल चिंता मत करो, फ्री में आपके लिए लेकर मैं यहाँ पर आऊँगा, फटाफट फटाफट सवाल करेंगे। लाइव सेशन नहीं है, रिकॉर्डेड सेशन होगा, मैं थोड़ी तेज़ी से चलूँगा। अगर किसी को मेरी तेज़ी से दिक्कत आती है तो आप स्पीड को भी देखो, अपने यूट्यूब की सहूलियत से इसको कम कर सकते हैं, और अगर किसी को लगता है कि स्लो चल रहा है तो आप उसको अपने हिसाब से यहाँ पर तेज़ भी कर सकते हैं। मल्टीपल सवाल लेकर आऊँगा। अगर आपको अच्छे से चीज़ों को समझना है तो एक्सप्लेनेशन भी मैंने डाला हुआ है, तो आप पॉज करके उनको देख सकते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से ये पीडीएफ ही होगी आपके लिए, ज़्यादा टाइम मैं वेस्ट नहीं करूँगा और फटाफट से मैं इसको कवर कराऊंगा, ज़्यादा इसमें मैं आपका इधर उधर की बातें नहीं करूँगा, ठीक है। तो Geography से हमारी ये शुरुआत होगी, तो Geography और इंडिया का ये हमारा पहला पार्ट होगा। तो चलिए फिर देखते हैं पहला सवाल क्या बोला जा रहा है। पहला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, the standard time of India is, यानी कि भारत का जो मानक समय है वो क्या है। देखो ये जो आपके स्टैंडर्ड टाइम होते हैं ना, ये आपके वो टाइम होते हैं जो कि ग्रीनविच मीन टाइम से आपके आगे पीछे करके देखे जाते हैं। हर देश का एक स्टैंडर्ड टाइम होता है। भारत की बात करी गई है तो आप इसको याद रखिएगा, डेढ़ घंटे आगे हैं हम किससे, जीएमटी से। ज़्यादा एक्सप्लेनेशन मैं नहीं करूँगा, लेकिन मेरे ख्याल से सवाल का जो ऑब्जेक्टिव है वो आपको पता होना चाहिए। हम साढ़े पाँच घंटे ज़्यादा हैं, आगे हैं जीएमटी से, यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम से। तो आईएसटी यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ये वो समय है जिसको ऑब्जर्व करा जाता है थ्रू आउट the India. और श्रीलंका भी यहाँ पर याद रखना है कि श्रीलंका भी हमारे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को ही फॉलो करता है, जहाँ पर हम प्लस फाइव थर्टी आवर किससे ज़्यादा है, ग्रीनविच मीन टाइम से ज़्यादा है। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट होता। नेक्स्ट सवाल पूछा गया है, the Andaman and Nicobar group of island are separated from each other by what. तो अंडमान समूह और निकोबार द्वीप समूह एक दूसरे से किसके द्वारा अलग किए गए हैं। देखो इस प्रकार के सवाल बनते हैं। सेपरेशन यानी कि एक दूसरे के बीच में कौन सी चीज़ नज़र आती है, तो ये टेन डिग्री चैनल आपको यहाँ पर याद रखना है। ये टेन डिग्री चैनल सेपरेट करता है किस किस को, आपके अंडमान ग्रुप और निकोबार ग्रुप के आइलैंड्स को। ये रहा आपका एक्सप्लेनेशन, पॉज करके देख लीजिएगा, ज़्यादा टाइम मैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर नहीं लूँगा, लेकिन वीडियो में अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा देखना है तो पॉज करने का मैं आपको मौका दे रहा हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप वहाँ पर जानकारी ज़रूर ले पाएँ।
आगे बढ़ते हैं। साउदर्न टिप ऑफ इंडिया के बारे में पूछा गया, यानी कि भारत का दक्षिणी सिरा आपको यहाँ पर बताना है। देखो बहुत ही कॉमन सा सवाल है, ये है इंदिरा पॉइंट जो कि निकोबार आइलैंड के अंदर आता है। तो पहली चीज़ तो चलो यही हो गई, इंदिरा पॉइंट है। अगली बार आपसे हो सकता है ये भी पूछ लिया जाए कि जो इंदिरा पॉइंट है जो कि भारत का साउदर्न मोस्ट टिप है वो कहाँ पर है, तो वो निकोबार आइलैंड्स के अंदर आता है, ये भी याद रखना है। बाकी यहाँ पर वीडियो को पॉज कीजिएगा और इससे रिलेटेड जानकारी देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। The coastal tract of Andhra Pradesh and Tamil Nadu is called. देखो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के जो तटीय क्षेत्र हैं उनको क्या कहा जाता है। मैंने आपसे कई बार बात करी है, जब मैंने आपको अनअकैडमी के ऊपर अपनी मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाई थी तो वहाँ पर भी बात करी थी। तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के जो आपको कोस्टल पार्ट होते हैं उनको कहा जाता है कोरोमंडल, ठीक है। तो याद रखिएगा बी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखो आप में से अगर किसी को कोई भी डाउट होता है ना, अगर कोई नया स्टूडेंट मेरे से यहाँ पर जुड़ रहा हो तो एक बार मुझसे Instagram पर ज़रूर कनेक्ट कर लेना, इधर उधर मुझे सर्च करने से पहले, ठीक है। तो ये मेरा यूज़र नेम है रॉबिन सरजी करके, आप इस पर मुझे मैसेज करके जानकारी ले लेना। ज़रूरी नहीं है कि आप जिस टाइम पर ये वीडियो देख रहे हो उस टाइम पर मैं अनअकैडमी पर एक्टिव हूँ या ना हूँ, तो पहले एक बार मुझसे पूछ लेना। आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका कोरोमंडल। वीडियो को यहाँ पर पॉज कीजिए, एक्सप्लेनेशन पढ़िए, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल पूछा जा रहा है द हाईएस्ट इंडियन वाटरफॉल। बहुत ही कॉमन सा सवाल है, पूछा जा रहा है उच्चतम भारतीय जलप्रपात के बारे में यहाँ पर आपसे। देखो ये हो जाएगा आपका गैरू सोपे, इसको गैरू सोपे भी बोला जाता है और इसका आपने एक और नाम बोला सुना होगा, इस नाम को आप मल्टीपल तरीकों से जानते हो, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर सवाल बन गया, इसको हम जॉग फॉल भी बोलते हैं। अगर आपको वो वाला नाम मैं बताऊँ <clears throat> तो जॉग फॉल भी बोलते हैं, गेरू सोपे भी बोलते हैं। तो ये याद रखना है, भारत का हाईएस्ट वाटरफॉल है ये। तो जॉग फॉल है, कर्नाटका के अंदर आता है, ये भी याद रखना। और ये कौन सी रिवर बनाती है इसको ये भी देख लेना, ये बनाएगी आपकी शारावती। तो ये कुछ कुछ जानकारी है जो है ना एक सिंगल सवाल से रिलेटेड, उनको भी देख लीजिएगा आप। अगला सवाल पूछा जा रहा है हाईएस्ट प्लेटो इन इंडिया, यानी कि भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है। तो देखो ये हो जाएगा आपका लद्दाख का पठार, ओके। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, Ladakh plateau is the highest plateau in India. बाकी की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, वीडियो पॉज करिए और इसको आप यहाँ पर देखिए। आगे बढ़ेंगे, सियाचिन ग्लेशियर की बात करी जा रही है, is located near to which of the following valley. Siachen glacier बहुत इंपॉर्टेंट, आपका मल्टीपल न्यूज़ में भी आता रहता है। तो सियाचिन ग्लेशियर निम्नलिखित में से किस घाटी के पास आपको स्थित पाया जाता है? तो ये पाया जाएगा आपका नुब्रा वैली के अंदर, ओके। I know थोड़ा सा ऊटपटांग से सवाल हो गया, बट याद रखना है नुब्रा वैली के करीब में आपको पड़ेगा सियाचिन ग्लेशियर। बाकी की जानकारी आप यहाँ पर ले लीजिएगा। ये ईस्टर्न काराकोरम रेंज जो कि हिमालयाज़ के करीब में पड़ती हैं वहाँ पर आपको नज़र आता है।
लोकतक क्या है ये? लोकतक, लोकतक क्या है ये? लोकतक, लोकतक, तो लोकतक क्या है आपका? ये ये है आपकी एक झील यानी कि लेक। याद रखिएगा लोकतक इज ए झील। इसको लेकर एक और फैक्ट बनता है, ये क्या है? लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर। एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आती थी, लोकेशन क्या है इसकी? मणिपुर स्टेट। इंपॉर्टेंट बन जाएगा आपका सवाल, ठीक है। तो बी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट होता। अगला देखते हैं फटाफट से, Which of the following state has the longest coast line. ये पता नहीं इतनी बार रगड़ा है ना इसको आपके मल्टीपल एग्जाम्स के अंदर कि निम्नलिखित में से वो कौन सा राज्य है जिसकी जो कोस्टल लाइन है या फिर तटरेखा है वो सबसे लंबी है। भूलोगे तो नहीं ना, भूलना नहीं है गुरु। गुजरात आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, C option will be correct here. बाकी अगर आप इसका टोटल अगर वो देखना चाहते हैं कि लेंथ कितना कवर करता है वो भी देख सकते हैं। अरेबियन सी से आपका ऑब्वियसली ये टच करता है, सबको पता है, इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगले सवाल पर आ जाते हैं। आपको उस दर्रे के बारे में बताना है जिसको हम पास भी बोलते हैं, जो कि हिमाचल प्रदेश के अंदर आपका लोकेटेड है। तो देखिए आपके सामने विकल्प दिए गए हैं। हिमाचल प्रदेश के अंदर लोकेटेड दिए गए विकल्प से जो आपका दर्रा यानी कि पास बनेगा वो बनेगा शिपकिला पास। ए विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, शिपकिला पास। अच्छा एक और चीज़ याद रख लेना, जो बाकी के भी नहीं है ना वो नहीं है यहाँ पर आपके इसके अंदर, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है, अच्छा सवाल है आपका, ओके। अच्छा इसमें एक और चीज़ बनती है, यहाँ पर आपको इंडिया चाइना बॉर्डर का पार्ट देखने के लिए मिलता है, जो ये शिपकिला माउंटेन पास की मैंने बात करी है, ठीक है। सतलुज यहीं से आपकी एंटर करती है इसी पास के थ्रू भारत के अंदर, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है हिमाचल प्रदेश में। बाकी की जानकारी आप प्लीज़ यहाँ पर ज़रूर ज़रूर देख लीजिएगा। मजौली, मजौली के बारे में पता नहीं कितनी बार सवाल पूछे जा चुके हैं। ये क्या है? लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है पूरे विश्व के अंदर। ये भारत के कौन से राज्य के अंदर आता है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस राज्य में स्थित है? ये बहुत ही कॉमन सा सवाल, आंसर हो जाएगा आपका आसाम। यहाँ पर विकल्प नंबर आपको दो याद रखना है। वीडियो पॉज, जानकारी ले लीजिए, जानकारी ले ली, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। बाकी ये भी देख लेना, ब्रह्मपुत्र रिवर पर बना हुआ है ये सब चीज़ें। ये एक्सप्लेनेशन इसीलिए मैंने डाली है कि सवाल आपका एक नहीं होगा, बहुत सारे सवाल बनेंगे क्योंकि आपने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी ले रखी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। थार एक्सप्रेस की हम बात कर रहे हैं, कहाँ जाती है ये थार एक्सप्रेस? देखो थार के बारे में तो कभी सबने सुन रखा होगा, ठीक है। तो थार एक्सप्रेस जाती है कहाँ पर? पाकिस्तान। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी होगा करेक्ट। थार एक्सप्रेस क्या है? एक इंटरनेशनल ट्रेन है जो कि कनेक्ट करती है कराची पाकिस्तान को टू भगत की कोठी, जो कि भारत के अंदर आता है, सिक्स किलोमीटर अपार्ट। बाकी आप जानकारी यहाँ पर ले लेना, एक्सप्लेनेशन में यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लेन आपको नहीं करूँगा। कंचनजंगा की बात कर लेते हैं। कंचनजंगा के बारे में सभी ने सुन रखा होगा, थर्ड हाईएस्ट माउंटेन है पूरे विश्व का। कहाँ पर लोकेटेड है ये? ये आएगा आपका सिक्किम में। विकल्प नंबर बी कंचनजंगा की सिचुएशन आपने यहाँ से आज के बाद जान ली है। बाकी जानकारी यहाँ से ले लीजिएगा। वीडियो पॉज, वीडियो ऑन। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं इसी बात से।
What is the other name of the Sahyadri range? देखो मल्टीपल रेंजेस मैंने आपको आपकी थ्योरी क्लासेस के अंदर पढ़ाई होंगी, अगर नहीं पढ़ी है कोई बात नहीं। शादरी रेंज का दूसरा नाम आपसे पूछा जा रहा है, तो शादरी रेंज का दूसरा नाम अगर अगले बार से आपसे पूछा जाएगा तो याद रखना है ये होंगे आपके वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, <coughs> जिनको हम पश्चिमी घाट भी कहेंगे। बाकी का यहाँ पर देख लीजिएगा, वेस्टर्न घाट बोल दीजिए या फिर शादरी बोल दीजिए, माउंटेन रेंज है ये आपका, पैरेलली चलती है हमारे वेस्टर्न कोस्ट इंडियन पेनिनसुला में। आगे बढ़ते हैं, गुरु शिखर की बात करते हैं जो कि आपका अबू हिल्स पर देखने के लिए मिलता है। Is the highest peak of which of the mountain ranges. Bharat के अंदर बहुत सारी आपको पर्वत श्रृंखलाएं नजर आती हैं, ऐसी हर किसी पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची पहाड़ी आपसे पूछी जाती है। गुरु शिखर क्या है? इसी प्रकार की एक सबसे ऊंची चोटी है जो कि कौन सी पर्वत श्रृंखला की आपको नजर आती है? ये आएगी आपकी अरावलीज की, यानी कि डी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। गुरु शिखर के पास ही आपका ऑनर है जहाँ पर ये हाईएस्ट पीक के रूप में जाना जाएगा, अरावली माउंटेन रेंज। और अगर मैं बात करूं कि ये किसको लेकर यहाँ पर आपका लोकेटेड है, this peak is the home to the temple of the Dattatreya, जो कि इनकारनेशन थे किसके? लॉर्ड विष्णु के। आगे बढ़ते हैं, which is the highest peak in the Andaman and Nicobar island. तो अंडमान और निकोबार का जो द्वीप समूह है उसकी सबसे ऊंची चोटी के बारे में आपसे पूछा जाएगा तो क्या याद रखना है? Saddle peak. तो sad sad Nicobar, sad sad Andaman, saddle peak यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। हाइट वगैरह देख लीजिएगा, अच्छा सवाल है। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, beyond the which part the Himalayas bent sharply to the south and spread along the eastern boundary of India. यानी कि इस पार्ट के परे हिमालय तेजी से दक्षिण की ओर झुकता है और भारत की पूर्वी सीमा के साथ फैलता है। अगर आपने थोड़ा सा मैपिंग अच्छे से देखी होगी तो ठीक है, लेकिन याद रखना इस फैक्ट को यहाँ से याद रख लीजिएगा, ये है आपका दिहांग जॉर्ज। बी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। हिमालय से साउथ की तरफ से शार्पली होगा और वहाँ पर भारत के पूर्वी भाग की बाउंड्री को ये आपका क्रिएट करेगा, दिहांग जॉर्ज याद रखना है। बाकी यहाँ पर पॉज कीजिए और देख लीजिए, ब्रह्मपुत्र यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, ओके। अगला सवाल पूछा जा रहा है जोजिला पास यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है। देखो ऐसे बहुत सारे दर्रे आपके पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर और कहीं से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ही हम इतने सारे दर्रों को पढ़ लेंगे। अभी हमने एक पीछे शिपकिला पास देखा था जो कि हमने हिमाचल के अंदर देखा था, जो कि आपका भारत और तिब्बत के बॉर्डर को क्रिएट कर रहा था, जहाँ से आपकी सतलुज नदी निकल कर आ रही थी। यहाँ पर जोजिला पास आपके सामने आ गया। जोजिला पास किस किस को कनेक्ट करता है? ये करता है श्रीनगर और लेह को। ए ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Zojila is a high mountain pass in India, जो कि इंडियन नेशनल हाईवे वन पर आपका लोकेटेड मिलता है बिटवीन श्रीनगर एंड लेह। बाकी की जानकारी आप यहाँ से ले लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिस्ट वन और लिस्ट टू करके आपको दो लिस्ट दी गई हैं। इधर आपको लेक्स दी गई हैं और इधर आपको राज्य दी गए हैं। अब आपको बताना है कि भाई कौन सा कौन से राज्य के अंदर आता है। पुलिकट लेक की बात करते हैं तो पुलिकट लेक आता है आपका कहाँ पर? तमिलनाडु के अंदर। यानी कि यहाँ पर ए का कौन सा हो जाएगा आपका? थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं ए लिख देता हूँ, ठीक है। चिल्का लेक के बारे में आपसे पूछा गया है, चिल्का लेक आती है आपकी उड़ीसा के अंदर, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? बी आ जाएगा। वुलर लेक के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, वुलर लेक आपकी आती है कश्मीर के अंदर, तो यहाँ पर आपका सी लिख देंगे। सांभर लेक आपका राजस्थान के अंदर आ जाएगी, यानी कि यहाँ पर आपका डी लिख देंगे। तो बी डी ए सी कहाँ पर दिया गया है ये आपका? अरे मैंने उल्टा पढ़ दिया क्या? तो यानी कि देख लीजिएगा, बाकी मैंने बता दिया, जो भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो समझ जाइएगा। ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा यहाँ पर। पुलिकट का ये थ्री हो गया तमिलनाडु, चिल्का का आपका उड़ीसा हो गया, बिल्कुल ठीक है। ये ऑप्शन नंबर आपका वन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चिंता नहीं करनी है, देखो यहाँ पर सारी बातें लिख कर दे रखी हैं। पुलिकट लेक क्या है? Second largest brackish water lake है जो कि भारत के अंदर आपको पाई जाती है, ठीक है। बाकी की और भी चीज़ें भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। वो कौन सी चीज़ है जो कि सेपरेट करती है भारत को एक नैरो चैनल के through from the by Palk Strait and the Gulf of Mannar. Palk जलमडरू और मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल द्वारा किसको भारत से अलग किया जाता है? पाल्क स्ट्रेट आपको यहाँ पर दिख गया ना, बस यहाँ पर आंसर हो गया आपका श्रीलंका। तो श्रीलंका भारत के बीच में आपको पाक स्ट्रेट नज़र आता है, कई बार पूछा जा चुका है, याद रखिएगा इसको। बाकी यहाँ पर रुकिए, पॉज करके और देखिए करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Land mass of India has an area of how many million square kilometre. देखो मिलियन स्क्वायर किलोमीटर के आपसे यूनिट में ये पूछा गया है, तो इसमें आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं अपने पास रखनी है, तीन दशमलव दो आठ रख लेना। कल को अगर पूछा जाता है, वैसे ऐसे सवाल इतने इंपॉर्टेंट होते नहीं है, लेकिन ये पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर, तो आपसे पूछ ले जाएगा, तो ऐसे करके याद रख लेना तीन दशमलव दो आठ मिलियन स्क्वायर किलोमीटर। बाकी की जानकारी आप यहाँ से ले ही सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। The sea which existed in the place of Himalayas was, तो हिमालय के स्थान पर जो समुद्र हुआ करता था उसको हम क्या बोलते थे? उसको बोला जाता था तैथिस सी। ओके, तो ये शुरुआत का पार्ट है, जब हम शुरुआत के गोंडवाना और उस टाइम की बात करते हैं, मेजो एरिया की बात करते हैं, एरा की, तो तैथिस सी हुआ करता था जो कि आपके हिमालयाज वाले पार्ट में आपका बसा करता था। सी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। बाकी आप यहाँ पर भी ज़रूर ज़रूर जानकारी पॉज करके वीडियो को ले लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, कुल्लू वैली की बात कर रहे हैं जी हम। Kullu valley is situated between which which part, किस किस जगह के बीच आपको स्थित नजर आएगी कुल्लू घाटी? ये आपको नजर आएगी लद्दाख और पीर पंजल रेंज के बीच में, याद रखिएगा। ए विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो गया। कुल्लू वैली की बात कर रहे थे, लद्दाख और पीर पंजल के बीच में आपको ये नजर आती है। बाकी यहाँ पर आप पॉज कीजिए और एक्स्ट्रा जानकारी ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं। Who prepares the topographical maps in India? <clears throat> भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र कौन तैयार करता है? ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को। इसमें सर्वे ऑफ इंडिया मार्क कर रहे हैं आपको। अगर टोपोग्राफिकल मैप को प्रिपेयर करने की भारत के अंदर बात करता है ना, सर्वे ऑफ इंडिया इसको क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं। बाकी यहाँ पर भी आप इससे रिलेटेड जानकारी पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। The mountains which are not, not पूछा है, not a part of the Himalayan chain. देखो नॉट पूछा है तो ऑब्वियसली चलो ये तो आपको पता चल जाएगा कि नॉट कौन सा है, लेकिन जो नॉट के अलावा बाकी के तीन है ना उनको ज़रूर याद रखना कि वो हिमालयन चेन के अंदर आपके आते हैं। तो नॉट जो है वो आपका आ जाएगा अरावली, जबकि आपका कुनलुन, आपका काराकोरम और आपका हिंदुकुश, ये सभी के सभी किसके पार्ट हो जाएंगे, आपके हिमालयन रेंज के पार्ट हो जाएंगे। अरावली रेंज आपको कहाँ पर नज़र आता है? ये आपको नज़र आता है लाइन ऑफ पीक्स के नाम से, ठीक है। Is a range of mountains in the western India and the eastern Pakistan, जो कि लगभग लगभग 800, देखो ये पढ़ लेना है आप, मैं ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है गॉडविन ऑस्टिन क्या है ये गॉडविन ऑस्टिन? बहुत ज़्यादा नाम हम इसका सुनते रहते हैं, पीक है जी ये तो हमें सभी ने सुना है। पाकिस्तान ऑक्यूपाइड टेरिटरी के अंदर आता है, लगभग साढ़े आठ किलोमीटर इसकी वो आपकी वो है हाइट है, तो याद रखिएगा पीक है ये आपका। बाकी की जानकारी आप यहाँ से ले ही लेंगे। आगे बढ़ते हैं। The latitude of main land of India extend करता है बिटवीन कितने से कितने तक? भारत की मुख्य भूमि किस अक्षांश के बीच में आपको फैली हुई नज़र आती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ से लेकर आपको सैंतीस डिग्री छः मिनट नॉर्थ के बीच में जो मेन लैंड का एक्सटेंशन नज़र आता है, वहाँ पर हमारे भारत, प्यारे भारत को आप देख पाते हैं, ठीक है जी। बाकी देखो यहाँ पर एक बार आप देख लीजिएगा, मैंने नॉर्थन नॉर्थन का आपको बता दिया था, आप ईस्टर्न पार्ट में भी देख लेना कि किधर किधर आपको देखने के लिए मिलता है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the highest peak in the undisputed Indian territory. देखो मैंने पूछा क्या है, अनडिस्प्यूटेड पूछा है, तो निर्विवादित भारतीय क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी निम्नलिखित में से किसको कहा जाता है? ये हो जाएगा आपका नंदा देवी। मैंने अनडिस्प्यूटेड पूछा है तो यहाँ पर कभी भी कुछ भी मत बोलने लगना, ध्यान से सुनना क्वेश्चन क्या पूछा है। नंदा देवी यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, will be the highest peak in the undisputed Indian territory. तो नंदा देवी क्या है, सेकंड हाईएस्ट माउंटेन है भारत के अंदर एंड हाईएस्ट एंटायरली है विद इन द कंट्री, जहाँ पर कंचनजंगा क्योंकि वो नेपाल के साथ हम शेयर करते हैं तो इसलिए हम अनडिस्प्यूटेड की बात करेंगे तो वहाँ पर नंदा देवी आपको भारत का सबसे ऊंचा चोटी नजर आएगा। पालघाट ज्वाइन करता है which of the following state को। पहले तो आपको यही लगेगा कि पालघाट क्या चीज़ आ गई है, है ना, तो कोई बात नहीं, याद रखना है पालघाट अगर आपसे पूछा जाए तो केरला और तमिलनाडु को ज्वाइन करने का काम करता है ये पालघाट, ठीक है। सी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पालघाट। कल को हो सकता है ये भी पूछ लिया जाए कि केरला और तमिलनाडु को ज्वाइन कौन करता है, तो वहाँ पर पालघाट आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी यहाँ पर आप जानकारी ले लीजिएगा, पॉज करके थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा।
आगे बढ़ते हैं, आगे पूछा जा रहा है the northern part of the west coast is known as. तो पश्चिमी तट के उत्तरी भाग को आप क्या कहते हैं? हमने पूछा है वेस्ट कोस्ट, ये हमारा भारत हो गया, ये आपका वेस्टर्न कोस्ट हो गया, इसके नॉर्थन पार्ट को आप क्या कहते हैं? ये देखो मैंने एक सवाल ऐसा ही पीछे आपसे किया था, इसको कहा जाता है कोंकण कोस्ट। याद रखिएगा मैंने वेस्टर्न कोस्ट के नॉर्थन वाले पार्ट को बोला है आपसे, इसको हम क्या बोलेंगे? कोंकण कोस्ट बोलेंगे। तो नॉर्थन पास जो हमारा वेस्टर्न कोस्ट का होगा उसको हम कोंकण कोस्ट बोलेंगे। और इसके अलावा अगर मैं साउदर्न पार्ट की बात करूँ हमारे वेस्टर्न कोस्ट का, उसको हम बोलेंगे मालबार कोस्ट, ये भी याद रख लीजिएगा। चलिए आखिरी के दस सवाल फटाफट फटाफट कर लेते हैं। देखो मज़ा आ रहा होगा ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, उसको शेयर वेयर कर देना यार, ठीक है, मेहनत लगती है। इसी तरीके से मैं आपकी ना फटाफट फटाफट ले आऊँगा, वरना क्या होता है ना वही ज़्यादा टाइम लगेगा आपके आपकी एग्ज़ाम से पहले मैं सारे के सारे सब्जेक्ट्स का इसी तरीके से कंप्लीट कर सकता हूँ, ठीक है। Central highlands of Indian peninsular block are formed of, तो भारतीय प्रायद्वीप ब्लॉक के जो मध्य हाईलैंड्स होते हैं वो किससे बने होते हैं? इसमें थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, लेकिन अभी आपको याद रखना है मैंने सेंट्रल हाईलैंड्स की बात करी है इंडियन पेनिनसुलर के अंदर, वो बने होते हैं आपके इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से, ठीक है। I am करके याद रख लेना, I am central part, ठीक है, I am central part करके याद रख लेना, याद हो जाएगा। यहाँ पर पढ़ लीजिएगा आप इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन। वो कौन सा राज्य है जहाँ पर गुरु शिखर जो चोटी है वो आपकी लोकेटेड है? पीछे भी देखो हमने एक सवाल देखा था, गुरु शिखर क्या है? हाईएस्ट पीक है राजस्थान के अंदर ही आपका आता है। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर ये ए करेक्ट हो जाएगा। बाकी की जानकारी आपने यहाँ पर ले ली होगी पॉज करके, आगे बढ़ जाता है। The Thal, Bhor and Pal Ghat are the passes in which part? तो कौन सी जगह पर आपको इस प्रकार के जो पासेज हैं वो नज़र आते हैं? देखो इंपॉर्टेंट है ये, ये वेस्टर्न घाट्स के अंदर आपको नज़र आते हैं। कल को हो सकता है आपसे एक एक करके पूछ ले जाए कि थाल पास कहाँ पर नज़र आता है जी, भोर कहाँ पर नज़र आता है जी, पाल कहाँ पर नज़र आता है जी, तो ये आएंगे आपको वेस्टर्न घाट्स के अंदर। विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट होना था। बाकी यहाँ पर क्रिएट कर लीजिएगा, देखो ये आपका भोर हो गया और आपका और भी होंगे इधर उधर कहीं देख लीजिएगा आपको, ठीक है, ओके। अगला पूछा जा रहा है which among the following is not true. Not true पूछ रहा है हिमालयन रिवर्स के बारे में, हिमालयन रिवर्स के बारे में not true. तो देखो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में आपको दिया गया है they receive water only from rains, तो ऐसा तो नहीं है, सिर्फ रेन से थोड़े ना मिलती हैं जो हिमालयन रिवर्स होती हैं वहाँ तो, तो ग्लेशियर्स का भी पानी आता है आपके पास, तो यही आपका गलत हो जाएगा। बाकी के तीन ज़रूर देख लीजिएगा कि थ्रू आउट वाटर मिलता है यहाँ पर, बिल्कुल मिलता है। They receive water from the rains and melted snow, बिल्कुल। Most of them are perennial, यानी कि आपकी बारह के बारह महीने बहती रहती हैं, बिल्कुल सही है। सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर आपका गलत हो जाता। बाकी आप यहाँ पर ज़रूर ज़रूर देख लीजिए कि जो पांच मुख्य नदियाँ आपको हिमाचल की नज़र आती हैं, झेलम, चीनाब, रावी, बीस और सतलुज यहाँ पर आपको नज़र आती हैं। बारह के बारह महीने ही आपकी नदियाँ बहती हैं।
आगे बढ़ते हैं। भारत का हाईएस्ट पीक आपको बताना है, हाईएस्ट पीक कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा के टू गॉडविन ऑस्टिन। मैंने यहाँ पर भारत का नाम लिया है। अब अगर कोई अपने ऑक्यूपेशन में रख ले, कोई हमसे किसी एरिया को छीन कर वहाँ पर उसको लेकर बैठा हो तो हम कुछ नहीं कर सकते। हमसे ये नहीं बोला था इन्होंने कि आपको रॉबिन पी ओ के का नाम नहीं लेना है। तो के टू हमारे भारत का हाईएस्ट पीक हो जाएगा। डी विकल्प यहाँ पर आपका करेक्ट होता। याद रखिएगा, इसकी हाइट भी देख लेना। आखिरी पांच देख लेते हैं सवाल हम। देखो वीडियो अगर तेज़ लग रही हो तो स्लो करके भी देख सकते हो आप, मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था। सैडल पीक की हम बात कर रहे हैं, हाईएस्ट पीक है अंडमान और निकोबार आइलैंड का, ये कहाँ पर लोकेटेड है? हमने चलो पहले तो देख लिया था कि अंडमान निकोबार आइलैंड का हाईएस्ट पीक है आपका सैडल पीक, लेकिन ये इस जगह पर कहाँ पर लोकेटेड नज़र आता है? ये आपका नॉर्थ अंडमान के अंदर लोकेटेड नज़र आता है। विकल्प नंबर डी आपको यहाँ पर याद रखना है। बाकी की जानकारी यहाँ पर पॉज कीजिए और देख लीजिए। इंडिया का जो पूरा का पूरा क्षेत्रफल है यानी कि एरिया है वो लगभग लगभग कितने गुना है पाकिस्तान से? तो देखो हमें इन लोगों को ये तो बताना पड़ता है ना कि भाई बाप के सामने बेटा कितना छोटा नज़र आता है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा कि हम इनके चार गुना अपनी वैल्यू रखते हैं क्षेत्रफल के अगर आधार की बात करी जाए तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन होगा करेक्ट। बाकी यहाँ पर आप कंपैरिजन कर सकते हैं, ये भारत का है और ये इन बालकों का है, बाकी आप समझ जाइए कैसे कैसे होता है। The place Sabarimala is situated in which of the following state. देखो सबरीमाला टेम्पल से रिलेटेड आपने काफ़ी न्यूज़ में खबरें देखी होंगी, ये आपका केरला के अंदर आता है सबरीमाला, जहाँ पर टेम्पल भी आपका लोकेटेड है। बाकी यहाँ पर पॉज कीजिए, पॉज कीजिए, चलिए पॉज कीजिए और पढ़िए इसको। पॉज कर लिया, चलिए ठीक है, आप पढ़ते रहना इसको। आगे आपके सामने आ गया Sagar Math. Which Himalayan peak is also called the Sagar Math. दिए गए विकल्प में से किसको हम सागर मठ के नाम से भी जानते हैं? ये हो जाएगा आपका माउंट एवरेस्ट। सी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, सागर मठ इसको बोला जाता है, याद रखिएगा, हाईएस्ट पीक है पूरे के पूरे विश्व का। ये रहा आपकी इस आज की क्लास का आखिरी सवाल। Tiny marine animals which constitute limestone skeletons are called. तो छोटे समुद्री जानवर जो चूना पत्थर के कंकाल बनाते हैं उनको क्या कहते हो आप? तो इनको कहा जाता है कोरल रीफ्स। गुरु ये आपको लगेगा तो थोड़ा सा उटपटांग से सवाल, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। बाकी आप यहाँ पर एक्सप्लेनेशन तो देख ही सकते हैं। I hope आपको ये सीरीज़ मेरी पहली वीडियो पसंद आई होगी, और देखो पसंद आती है तो आपको इसको लाइक ज़रूर करना है, कमेंट करके आप मेरी प्रशंसा भी कर सकते हैं, ठीक है। और आपके एग्ज़ाम से पहले मैं कोशिश करूँगा, देखो डेली आपको ना एक दो एक दो ऐसी वीडियो देता रहूँ, ज़्यादा टाइम मुझे भी नहीं लगेगा। अगर आपको लग रहा है ना मैं ज़्यादा तेज़ पढ़ा रहा हूँ तो आप प्लीज़ वीडियो को स्लो भी कर सकते हैं, और आपका मन करे तो आप तेज़ भी कर सकते हैं। बाकी किसी को देखो किसी भी प्रकार की क्वेरी होती है तो मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं। ये मेरा यूज़र आईडी है रॉबिन सर जी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कुछ e-book पीडीएफ भी मिल सकती हैं, लेकिन वो पेड हैं, तीस चालीस रुपये की वो आपकी आती हैं। मन करे तो लीजिएगा, वरना ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। इस सीरीज़ को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आपका अगर कोई भी साथी इस प्रकार के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है जहाँ पर जीएस के इस तरीके के सवाल बनते हैं तो उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, अपना ख्याल रखिए और सो जाइए, या फिर अगर जग चुके हैं तो जग जाइए। चलिए बाय बाय, thank you.